नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। मैं विद्याशंकर तिवारी हूं। दिल्ली हाई कोर्ट से बड़ी खबर आ रही है और बड़ी खबर ये है कि कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और पूर्व केंद्रीय वित्त मंत्री P Chidambaram की INX media case में जमानत अर्जी खारिज हो गई है। उनको जमानत देने दिलाने के लिए कपिल सिब्बल से लेकर के अभिषेक मनु सिंघवी ने अपने तर्कस से सारे तीर निकाले और एक से एक बढ़ कर के तर्क दिए। उसमें ये भी बात आई कि जिस इंद्राणी मुखर्जी के बयान के आधार पे उनको अभियुक्त बनाया गया है, उस इंद्राणी मुखर्जी से और उनके हस्बैंड पीटर मुखर्जी से तो उनकी कभी मुलाकात हुई ही नहीं थी, तो फिर कैसे इनको अभियुक्त बनाया जा सकता है, क्योंकि ओरिजिनली इनका एफआईआर और चार्जशीट में नाम नहीं था। हालांकि बाद में सीबीआई ने यह साबित करने की कोशिश की कि इनकी मुलाकात हुई थी और बल्कि मुलाकाती रजिस्टर को गायब कर दिया गया था। फिर होटल का वहां से रेफरेंस निकाला गया जहां से कि व्हीकल का इस्तेमाल पीटर मुखर्जी और इंद्राणी मुखर्जी ने किया था। बहरहाल हाई कोर्ट ने क्या आधार लिया और सीबीआई ने क्या तर्क दिया ये अपनी जगह पे है, लेकिन अब जो खबर आ रही है उसके मुताबिक इनकी जमानत अर्जी खारिज हो गई है। इसका मतलब कि अब इन्हें तिहाड़ जेल में ही अगले कुछ दिनों तक बिताना होगा। एक चीज़ एकदम क्लियर कर दें कि INX media case में जो P Chidambaram के ऊपर आरोप है वो ये है कि इन्होंने अपने क्षेत्राधिकार का उल्लंघन करके INX media case में फ़ायदा पहुंचाया और उसके बदले में अपने बेटे पी अपने बेटे कार्ति चिदंबरम को फ़ायदा दिलवाया। आ, इसको लेकर के दो केस चल रहे हैं, एक सीबीआई में और दूसरा चल रहा है ईडी में। सीबीआई ने ही इनको गिरफ्तार किया था और सीबीआई ने ही रिमांड लिया था और उसी मामले में इनको तिहाड़ जेल जुडिशियल रिमांड पे भेजा गया था। निचली अदालत से जो अर्जी खारिज हुई उसके बाद हाई कोर्ट में बेल पिटीशन लगी हुई थी। लेकिन अभी ईडी का मामला एज it is है। ईडी ने कह दिया है कि जब हमें ज़रूरत होगी तब इनको हम रिमांड पे लेंगे या गिरफ्तार करेंगे, अभी इनकी हमें ज़रूरत नहीं है। वैसे अंदर की खबर ये है कि ईडी ने जो है दूसरे देशों को, चूँकि धन शोधन का मामला भी इनके ऊपर लागू हो रहा है, दूसरे देशों को वेरिफिकेशन के लिए कुछ डॉक्यूमेंट्स भेजे हैं। जब तक वो वेरीफाई होके आ नहीं जाते तब तक ईडी इन्हें अपनी रिमांड पे नहीं लेगा। तो कुल मिला जुला करके इन्हें P Chidambaram को चाहे जेल की रोटी अच्छी लग रही हो न लग रही हो, मच्छर काट रहे हों, उन्हें अभी जेल में ही रहना होगा। तो आप ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए हमारा डिजिटल चैनल इन खबर। Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।